Hello guys guys DSSSB PRT की सीरीज़ में हम अब तक जीके, हिंदी और मैथ्स को कवर कर चुके हैं कि किस तरह से प्लानिंग करनी है रिवीजन की। आज हम बात करेंगे इंग्लिश की कि इसमें 12 से 15 मार्क्स के बीच में कैसे लाए जा सकते हैं। देखो, इस रेंज में तो आपको मार्क्स लाने पड़ेंगे अगर आपको सिलेक्शन लेना है। यूआर कैटेगरी में तो आपको मिनिमम इतने मार्क्स चाहिए ही चाहिए इस रेंज में। तो सबसे पहले देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें आती हैं। पैराग्राफ आता है पाँच नंबर का, वो आपकी रीडिंग कैपेसिटी पर डिपेंड करता है, आप कितना अच्छा पढ़ पाते हैं चीज़ों को। पैराग्राफ का रिवीजन डिपेंड करता है कि आप कितना पढ़ते हैं। जितना आप इंग्लिश पढ़ने की कोशिश करेंगे, जितना पैराग्राफ पढ़ने की कोशिश करेंगे, उतना ही आप समझ पाएंगे अच्छे से और उतना ही आपकी रीडिंग हैबिट बढ़ेगी। रीडिंग हैबिट बढ़ेगी तो आपका कॉम्प्रिहेंशन यानी आप समझ पाएंगे चीज़ों को और उसी हिसाब से आपके इस सेक्शन में नंबर बढ़ेंगे। तो जितना पैराग्राफ आप सॉल्व कर सकते हैं उतने कर लीजिए, ठीक है। ट्रिक यही रहेगी कि पहले क्वेश्चन पढ़ें, उसके बाद में पैराग्राफ को सॉल्व करें। ईडियम और वन वर्ड ये दो से तीन नंबर के आते हैं, तो इसके लिए आप एस पी बख्शी या नीतू सिंह इनमें से कोई सी एक बुक लेके उससे पढ़ सकते हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर बिल्कुल ना छोड़ें, प्रीवियस ईयर सारे कर लें जो हाल ही के पेपर्स में पूछे गए हैं, उनमें से एक दो रिपीट हो सकता है। सिनोनिम एंटोनिम ये दो से तीन मार्क्स के आते हैं। देखो, ये सेक्शन डिपेंड करता है वोकैब की अंडरस्टैंडिंग पे, आप कितना इंग्लिश पढ़ते हैं, आपकी वोकेबलरी कितनी अच्छी है, उस चीज़ पे डिपेंड करते हैं आपके दो से तीन नंबर। लेकिन एक तरीका और होता है ऑप्शन एलिमिनेशन, जो रेलिवेंट ऑप्शन नहीं होता उसे हम हटा देते हैं, उसके बाद में चूज़ करते हैं कौन सा ऑप्शन इनमें से रेलिवेंट हो सकता है। तो ये तरीका कई बार काम आ जाता है, ऑप्शन को एलिमिनेट करके हम सही सिनोनिम या सही एंटोनिम ढूंढ पाते हैं। तो आप जितनी ज़्यादा से ज़्यादा वोकैब पढ़ेंगे उतना आपका फ़ायदा मिलेगा और उतना ही आपके दो से तीन नंबर लेने के चांसेस बढ़ जाएंगे। उसके बाद सेंटेंस रीअरेंजमेंट आता है, दो मार्क्स का, दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये आप बाय ऑप्शन सॉल्व करेंगे, जो सूटेबल ऑप्शन होगा उसके हिसाब से टिक करके आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। ये बाय ऑप्शन ही ठीक रहता है, इससे करेंगे तो आपका टाइम भी बच जाएगा और आपका सवाल में गलती होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे। फिर स्पेलिंग आती है दो नंबर की, इसके लिए आप एस पी बख्शी से कर लीजिए, उसमें स्पेलिंग दी हुई है। और ऑप्शन का भी ध्यान रखिए, कई बार ऐसा होता है तीन ऑप्शन गलत ही दिख जाते हैं सीधा हमें, तो गलत ऑप्शन को एलिमिनेट करके सही आंसर पे टिक कर दीजिए, ठीक है। एस पी बख्शी पढ़नी है। अब बात करते हैं ग्रामर पोर्शन की। दोस्तों, ग्रामर पोर्शन में करेक्शन, एरर और फिलअप्स आते हैं। तो उसमें मेन मेन चैप्टर कौन से हैं? Subject verb agreement, preposition, tense, adjective, adverb, singular और प्लूरल और यूज़ ऑफ आर्टिकल्स। तो ये कहाँ से पढ़ने हैं? ये पढ़ने हैं आपको नीतू सिंह की बुक से, जो है वॉल्यूम वन, प्लिंथ टू पैरामाउंट। अब के डी कैंपस नाम से आती है वॉल्यूम वन। अब प्लानिंग किस तरह से करनी है वो देख लेते हैं।
देखो, रट्टा नहीं मारना है बिल्कुल भी इन टॉपिक्स का, फॉर्मेशन समझनी है, कोई भी सेंटेंस किस तरह से फॉर्म हो रहा है, क्या चीज़ किसके साथ यूज़ हो रही है, तो फॉर्मेशन समझनी है, रट्टा नहीं मारना। जैसे ही आप क्वेश्चन देखेंगे आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे फॉर्मेशन गलत हो रही है, यहाँ पे एरर होगा, या यहाँ पे ये फिलअप आएगा, या यहाँ पे ये करेक्शन आएगा। ठीक है, वोकैब के लिए क्या करें, जो भी वोकैब रिवाइज करें उसे रिकॉर्ड ज़रूर कर लें, ताकि जब फाइनल रिवीजन करेंगे आप पेपर से पहले तो उसके लिए टाइम बच पाए आपके पास, है ना। जब रिकॉर्ड की हुई चीज़ होगी वो बार बार नहीं पढ़नी पड़ेगी, उसे एक बार सुन लेंगे, उसे फास्ट फॉरवर्ड करके भी सुन सकते हैं, तो आपका टाइम बच जाएगा। टाइम कितना देना है, या तो एक घंटा दे लो या पैंतालीस मिनट मिनिमम तो देनी ही देनी है आपको। बाकी आपकी पेस पे डिपेंड करता है, आपकी कैचिंग पावर कितनी अच्छी है, आपकी इंग्लिश कितनी अच्छी है, ठीक है, उसी हिसाब से एडजस्ट कर लेना। अगर कम है स्पीड तो एक से सवा घंटा, अगर आपकी स्पीड अच्छी है पढ़ने की, आपकी इंग्लिश अच्छी है तो पैंतालीस मिनट में सफिशिएंट टाइम होता है। पैराग्राफ का मैं आपको बता चुका, पैराग्राफ पढ़ने हैं अंडरस्टैंडिंग इंप्रूव करने के लिए। अब देखो पैराग्राफ में एक चीज़ और होती है कि आपको हर एक वर्ड नहीं समझना होता है ना, आपको अंडरस्टैंड <clears throat> देखो पैराग्राफ में क्या होता है, आपको हर एक चीज़ नहीं समझनी होती, आपको हर एक वोकैब नहीं समझनी होती, आपको आपका क्वेश्चन जो डिमांड कर रहा है वो चीज़ समझनी है, उसके हिसाब से ही आपको आंसर देना है। और कई बार क्या होता है, आंसर डायरेक्ट दिख जाता है कि ये इसका आंसर है तो टिक करके आगे बढ़ जाओ। कई बार उससे एक लाइन पहले या एक लाइन बाद छुपा होता है आंसर, ठीक है। तो जितना आप पढ़ेंगे पैराग्राफ को उतना ही आपकी समझ बढ़ेगी, उतना ही आपकी वोकैब भी डेवलप होगी और उतना ही आपके मार्क्स आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ये भी स्कोरिंग बन सकता है अगर आप अच्छे से रिवाइज़ करें, अगर आप अच्छे से स्ट्रेटजी को फॉलो करें। ज़रूरी नहीं है आप यही चीज़ फॉलो करें, आप अपनी भी कोई प्लानिंग फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मेन टारगेट क्या है, आपके नंबर आने चाहिए और फाइनल सिलेक्शन होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। ये थी इंग्लिश की प्लानिंग और स्ट्रेटजी। इसके बाद में हम कवर करेंगे रीजनिंग और उसके बाद में चाइल्ड डेवलपमेंट। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।